हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से अपने YouTube channel welcome sir में। आज जिस चैप्टर को हम कवर करने जा रहे हैं वो है physical activity and leadership training. ये जो चैप्टर है वो पूरा बेस्ड रहेगा न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इस चैप्टर में हम जो टॉपिक कवर करेंगे वो है physical activity, types of physical activity, यानी कि शारीरिक गतिविधि क्या है और उसके कौन-कौन से प्रकार है। उसके बाद हम देखेंगे meaning and definition of a leadership, एक अच्छे नेता का क्या अर्थ है और उसकी क्या परिभाषा होगी। उसके बाद देखेंगे क्वालिटीज़ ऑफ ए Leadership, एक अच्छे नेता की क्या-क्या विशेषताएं हैं। रोल ऑफ ए लीडर, एक अच्छे नेता का क्या रोल होता है। उसके बाद देखेंगे meaning and definition of adventure sports, यानी कि साहसिक खेलों की, अ, साहसिक खेलों का क्या अर्थ है और उसकी क्या परिभाषा है। उसके बाद देखेंगे एम्स एंड ऑब्जेक्टिव, लक्ष्य और उद्देश्य साहसिक खेलों का, और कुछ साहसिक खेलों के बारे में भी जानेंगे जैसे rock climbing, trekking, river rafting, mountaineering, surfing and paragliding. और लास्ट में देखेंगे साहसिक खेलों के दौरान चोट से बचने के सुरक्षा उपाय, safety measures to prevent injuries during adventure sports. सबसे पहले देख लेते हैं Physical activity क्या होती है, यानी कि शारीरिक गतिविधि क्या होती है। इसको आसान शब्दों में अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ तो जब भी हमारी बॉडी कोई मूवमेंट कर रही हो, यानी कि कोई मोशन में हो, कोई गतिविधि कर रही हो, कोई एक्टिविटी कर रही हो और उस टाइम हमारे शरीर से ऊर्जा भी खर्च हो रही हो, यानी कि जो हमारे शरीर की ऊर्जा है वो भी वहाँ खर्च हो रही है, उसी को हम क्या कहेंगे, Physical activity. अब हम देख लेते हैं Physical activity कितने प्रकार की होती है। सबसे पहली है लाइफस्टाइल रिलेटेड Physical activities, जिसको कि हम हिंदी में जीवन शैली संबंधित शारीरिक क्रियाएं भी बोलते हैं। इस प्रकार की शारीरिक क्रियाओं में क्या होता है कि जो आप डेली रूटीन में जितने भी काम कर रहे हैं या जो भी आपका काम है वो क्या होगा, आपकी daily lifestyle related physical activity होगी। जैसे बच्चों का घर से स्कूल जाना, बड़ों का घर से ऑफिस जाना, माता या बहनों का घर का काम करना, जो भी उनके घर का काम होता है। ये क्या है कि आप डेली रूटीन में जितनी भी एक्टिविटीज़ कर रही है कर रहे हो, ये क्या होती है, लाइफस्टाइल रिलेटेड Physical activity. इसमें रनिंग भी हो सकती है, स्विमिंग भी होती है, आपका पार्क में घूमना भी हो सकता है। दूसरे नंबर पर जो आती है वो है मसल स्ट्रेंथनिंग एक्टिविटीज़, जिसको कि हम हिंदी में मांसपेशियों को शक्ति बनाने वाली शारीरिक क्रियाएं भी कहते हैं। इस एक्टिविटी में क्या होता है कि इस प्रकार की एक्टिविटी जो है वो जिम में ज़्यादातर की जाती है। जैसे जिम में जब हम जाते हैं तो हम क्या करते हैं, वहाँ डंबल से एक्सरसाइज करते हैं, मशीनों से एक्सरसाइज करते हैं, ताकि हमारी जो मसल की स्ट्रेंथ है वो इम्प्रूव हो जाए, वो बढ़ जाए। तो इस प्रकार की एक्टिविटी को क्या बोलते हैं, मसल स्ट्रेंथनिंग एक्टिविटीज़। और जो तीसरे प्रकार की वो है विगोरस Physical activity, जिसको कि हम हिंदी में प्रबल शारीरिक क्रिया भी कहते हैं। इस प्रकार की एक्सरसाइज में या इस प्रकार की एक्टिविटी में क्या होता है कि जो हमारी हार्ट रेट है वो नॉर्मल से थोड़ी तेज़ हो जाती है और जो हमारी श्वसन क्रिया है वो भी अधिक तेज़ चलने लगती है। अर्थात इस प्रकार की एक्टिविटी में हमारे शरीर की जो एनर्जी है, जो ऊर्जा है, वो ज़्यादा खर्च होती है और इस प्रकार की जो एक्टिविटी है वो हमारी फिजिकल फिटनेस बढ़ाने में भी इम्प्रूव करती है। जैसे aerobic exercise, jogging, running, tennis खेलना, बास्केटबॉल खेलना या बैडमिंटन खेलना भी हो सकता है। और जो लास्ट है वो है स्ट्रेचिंग। स्ट्रेचिंग मीन्स खिंचाव, यानी कि ऐसी एक्टिविटी जिसको करने से हमारे शरीर की जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो इम्प्रूव हो जाए। तो इस प्रकार की एक्टिविटी को क्या कहेंगे? स्ट्रेचिंग एक्टिविटी या फ्लेक्सिबिलिटी वाली एक्टिविटी। एग्जाम्पल के तौर पर हम yoga वाले आसन ले सकते हैं जिनको करने से हमारे शरीर की स्ट्रेचिंग, जिनको करने से हमारे शरीर की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाती है। आइए अब एक नज़र डाल लेते हैं Leadership पे। नेतृत्व क्या है? Leadership is the quality of a person by which he guides other, यानी कि नेतृत्व किसी व्यक्ति का वह गुण होता है जिसके द्वारा वह दूसरों का मार्गदर्शन करता है। अगर हम इसकी परिभाषा की बात करें तो अल्फोर्ड के अनुसार बल का प्रयोग किए बिना किसी ग्रुप से काम करवाने की योग्यता ही नेतृत्व कहलाती है। आइए अब देख लेते हैं क्वालिटीज़ ऑफ ए लीडर, नेतृत्व के क्या गुण होते हैं। सबसे पहले है Leadership में एल, एल मीन्स लॉयल्टी अर्थात वफादारी। किसी भी नेता को अपने काम के प्रति वफादार होना चाहिए, यह सबसे पहले उसकी विशेषता होती है। उसके बाद है ई, ई मीन्स एंड्योरेंस अर्थात सहनशीलता। एक अच्छे नेता को हमेशा सहनशीलता दिखानी चाहिए। नेक्स्ट है A, A means ability to coordinate activities अर्थात सामंजस्य स्थापित करने की क्षमता। जितने भी लोगों के बीच वो सामंजस्य स्थापित कर सकता है या नहीं कर सकता, अगर वो सामंजस्य स्थापित कर सकता है तो ही वो है एक अच्छा नेता कहला सकता है। अगला है डी, डी मीन्स डिसिप्लिन अर्थात अनुशासन। एक अच्छे नेता को हमेशा अनुशासन में ही रहना चाहिए, तभी लोग उसकी बातों को मानेंगे, फॉलो करेंगे। अगला है ई, ई मीन्स एनर्जेटिक अर्थात जोशीला। एक अच्छे नेता को हमेशा जोश में रहना चाहिए, अपने काम के प्रति वो जोशीला होना चाहिए। नेक्स्ट है R, R means right thinking अर्थात सही सोच वाला। एक अच्छे नेता को हमेशा सही सोच वाला व्यक्ति होना चाहिए, तभी लोग उसको फॉलो करेंगे, तभी लोग उसकी बातों को मानेंगे भी। नेक्स्ट है S, S means self control अर्थात आत्मनियंत्रण। एक अच्छे नेता को हमेशा आत्मनियंत्रण में होना चाहिए, सेल्फ कंट्रोल होना चाहिए उसका अपने ऊपर।
नेक्स्ट है H. H means honesty. Honesty means ईमानदार। एक अच्छे नेता को हमेशा ईमानदार ही होना चाहिए। अपने काम के प्रति वो अगर ईमानदार है तो ही लोग उसको फॉलो करेंगे, तो ही लोग उसकी बातों को सुनेंगे, तो ही लोग उसकी बातों को मानेंगे। अगला है आई। आई मीन्स इंटेलिजेंस, अर्थात बुद्धिमत्ता। एक अच्छे नेता को हमेशा इंटेलिजेंट होना चाहिए, उसका प्रेजेंस ऑफ माइंड अच्छा होना चाहिए, तभी लोग उसको फॉलो करेंगे, तभी लोग उसको एक अच्छे नेता की नज़र से देखेंगे। लास्ट है पी। पी मीन्स पेशेंस भी और पर्सनैलिटी भी, अर्थात उसमें पेशेंस धैर्य होना चाहिए और उसकी पर्सनैलिटी एक नेता वाली भी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि उसकी पर्सनैलिटी तो एक वर्कर की तरह है लेकिन वो एक नेता बन गया, नहीं, उसकी पर्सनैलिटी भी एक नेता की तरह ही होनी चाहिए और उसे काम के प्रति पेशेंस भी रखना पड़ेगा, यानी धैर्य भी रखना पड़ेगा।
आइए अब देख लेते हैं रोल ऑफ ए लीडर, नेता की क्या भूमिका होती है। सबसे पहले है ऑर्गेनाइज़र, यानी कि एक जो नेता होता है वो ऑर्गेनाइज़र की तरह काम करता है। उसके जितने भी फॉलोअर्स हैं वो उनके बीच काम को इस तरह से बांटता है कि उनका समय और ऊर्जा दोनों बच जाए और काम भी जो है वो सिस्टमेटिक तरीके से हो जाए। दूसरा है साइकोलॉजिस्ट, जो एक अच्छा नेता या एक अच्छा कैप्टन कह लीजिए, वो एक मनोवैज्ञानिक भी होता है। वो क्या करता है कि अपने खिलाड़ियों या अपने फॉलोअर्स की मेंटल स्किल्स को पहचान लेता है तथा वह उसके ही हिसाब से उनको काम काम सौंप देता है। तीसरा है गार्जियन, मीन्स जो एक अच्छा नेता होता है वो अपने फॉलोअर्स के बीच में कुछ भी मिसकंसेप्शन या कन्फ्यूजन को क्रिएट नहीं होने देता तथा उनको उसी तरह से हैंडल करता है। अगला है टीचर, जो एक अच्छा नेता होता है वो अपने फॉलोअर्स के बीच में आइडियाज़ और टेक्निक को बताता रहता है तथा अपने फॉलोअर्स से ओपिनियन भी लेता रहता है। लास्ट है मोटिवेटर्स, जो एक अच्छा नेता होता है वो अपने ग्रुप या अपने फॉलोअर्स के बीच में उनको हमेशा मोटिवेट रखता है सिचुएशन ऑफ लाइफ, यानी कि जीवन के किसी भी मोड़ पे कैसे उनको काम करना है वो उस चीज़ के प्रति उनको मोटिवेट रखता है।
आइए अब देख लेते हैं Adventure sports क्या होता है, यानी कि साहसिक खेल क्या होते हैं। साहसिक खेलों को जानने से पहले हम जान लेते हैं साहस क्या होता है। किसी खतरनाक स्थिति का सामना करने की हमारी क्षमता को साहस कहते हैं। जब एडवेंचर या साहसिक शब्द के साथ खेल या स्पोर्ट्स जोड़ दिया जाता है तो यह स्वाभाविक है कि वह खेल जोखिम भरे तथा रोमांच से भरपूर होंगे। सरल शब्दों में कहे तो adventure sports are those sports in which there is a lot of adventure, enthusiasm, entertainment and risk. अर्थात साहसिक खेल वह खेल होते हैं जिनमें अत्यधिक रोमांच, जोश, मनोरंजन तथा जोखिम होता है। उन्हीं को हम क्या कहते हैं? साहसिक खेल या Adventure sports. I hope आपको समझ आया होगा।
आइए अब एक नज़र डाल लेते हैं ऑब्जेक्टिव्स ऑफ Adventure sports, साहसिक खेलों के उद्देश्य क्या क्या है। सबसे पहला है टू डेवलप सेल्फ कॉन्फिडेंस, अर्थात आत्मविश्वास के विकास हेतु। इस प्रकार के खेलों में जो भी खिलाड़ी पार्टिसिपेट करता है उसके आत्मविश्वास में वृद्धि होती है, उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ता है। इस प्रकार के खेलों में जो ओपोनेंट होता है वह खिलाड़ी स्वयं ही होता है, क्योंकि इस प्रकार के खेलों के लिए आपको बहुत ही निडर होना चाहिए। और जब आप इस प्रकार के खेलों में भाग लेते हैं, जब आप अपना लक्ष्य प्राप्त कर लेते हैं तो आप उस डर पर विजय पा लेते हैं। और जब आप उस डर पर विजय पा लेते हैं तो जो आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस है, जो आपका आत्मविश्वास है, वो जाहिर सी बात है बढ़ जाता है। अगला पॉइंट है टू डेवलप पेशेंस, धैर्य के विकास हेतु। अलग-अलग प्रकार के साहसिक खेल जैसे कि ट्रैकिंग तथा माउंटेनिंग के दौरान बड़े-बड़े धैर्य के साथ, बड़े ही पेशेंस के साथ अपने लक्ष्य की ओर बढ़ना होता है। अतः इस प्रकार के खेल व्यक्ति में धैर्य का विकास करते हैं, अर्थात वो उनके पेशेंस को डेवलप करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है टू डेवलप कंसंट्रेशन, अर्थात एकाग्रता के विकास के लिए। साहसिक खेलों में लगातार भाग लेने से व्यक्ति में लंबे समय तक ध्यान केंद्रित करने की आदत बन जाती है। इससे उसकी एकाग्रता की क्षमता में भी वृद्धि होती है। अगला पॉइंट है टू एक्सपीरियंस नेचर, प्रकृति के अनुभव हेतु। हम जानते हैं कि साहसिक खेल प्राकृतिक वातावरण में ही खेले जाते हैं। ऐसे खेलों को खेलते समय खिलाड़ी प्रकृति की चुनौतियों को स्वीकार करते हुए स्वयं को प्रकृति के साथ जुड़ा हुआ महसूस करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है to develop qualities to face challenges, चुनौतियों का सामना करने के गुणों के विकास हेतु। साहसिक खेलों में विभिन्न चुनौतियों का सफलतापूर्वक सामना करने से खिलाड़ियों में कठिन परिस्थितियों का सामना करने की क्षमता का भी विकास हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है for proper use of energy, ऊर्जा के उचित प्रयोग हेतु। व्यक्ति की अतिरिक्त ऊर्जा का उचित प्रयोग उसके ओवरऑल डेवलपमेंट में लाभदायक होता है। इसलिए साहसिक खेलों में भाग लेने का एक उद्देश्य प्रतिभागियों की अतिरिक्त ऊर्जा का सकारात्मक दिशा में प्रयोग करना भी होता है। अगला पॉइंट है टू एंकरेज क्रिएटिविटी, सृजनात्मक में वृद्धि हेतु। साहसिक खेलों में सफलता प्राप्त करने के लिए खिलाड़ी नई नई स्किल्स को, नई नई टेक्निक्स को तथा नई नई मेथड्स का प्रयोग करते हैं, जिससे उनकी क्रिएटिविटी में भी सुधार होता है। लास्ट पॉइंट है to develop proper mental and physical fitness, उचित शारीरिक एवं मानसिक विकास हेतु। प्रतिभागी जो होता है, प्रतिभागी का शारीरिक एवं मानसिक विकास करना साहसिक खेलों का प्रमुख उद्देश्य है। साहसिक खेलों में लगातार भाग लेने से व्यक्ति के शारीरिक एवं मानसिक स्किल्स का विकास होता है। यह थे कुछ ऑब्जेक्टिव्स।
आइए अब देख लेते हैं पहला Adventure sports कौन सा है। इसका नाम है क्लाइंबिंग, जिसको कि हम रॉक क्लाइंबिंग के नाम से भी जानते हैं। इस प्रकार के क्रियाकलाप में जो खिलाड़ी एथलीट होता है वो चट्टानों पर चढ़ते हैं तथा पहले से निर्धारित स्थान तक पहुंचकर सही सलामत अपने बेस तक वापस लौटना होता है। इस प्रकार के Adventure sports में खिलाड़ी का मानसिक नियंत्रण, फुर्ती, लचीलापन, सहनशक्ति तथा संतुलन एवं लय जैसे स्किल्स की आवश्यकता होती है। इस खेल की कठिनाई का स्तर चट्टान के झुकाव पर निर्भर करता है। इस क्लाइंबिंग में भी दो तरह की क्लाइंबिंग होती है, एक होती है फ्री क्लाइंबिंग, दूसरी होती है एड क्लाइंबिंग। फ्री क्लाइंबिंग में क्या होता है कि इस प्रकार की क्लाइंबिंग में क्लाइंबर, क्लाइंबर कौन होता है? जो चढ़ाई पे चढ़ता है बिना किसी उपकरण की सहायता से, यानी कि बिना किसी इक्विपमेंट की सहायता से पत्थरों की दरारों या उभारों के सहारे ऊपर चढ़ता है। फ्री क्लाइंबिंग अधिकतर कम ऊंचाई की चट्टानों पर चढ़ने के लिए की जाती है। क्लाइंबर को सहायता देने के लिए एंकर, रस्सियों और सुरक्षाओं का प्रयोग किया जाता है। और जो एड क्लाइंबिंग होती है उसमें क्या होता है कि इस प्रकार की क्लाइंबिंग में क्लाइंबर विशेष उपकरणों की यानी कि स्पेशल इक्विपमेंट की सहायता से चट्टानों पर चढ़ता है तथा एड क्लाइंबिंग का प्रयोग ऊंची तथा विशाल चट्टानों पर चढ़ने के लिए किया जाता है। अगर हम बात करें इसके सेफ्टी मेजर्स की, तो पहला है ऑलवेज यूज़ हेलमेट, यानी कि रॉक क्लाइंबिंग शुरू करने से पहले हेलमेट अवश्य पहने। यह चट्टानों पर गिरने या उनसे टकराने पर आपकी रक्षा करता है। दूसरा है always check rope length. Rock climbing शुरू करने से पहले ऊंचाई के अनुरूप रस्सी की लंबाई तथा उसकी गांठें जांच लेनी चाहिए। थर्ड है keep using equipment. Rock climbing शुरू करने से पहले क्लाइंब के दौरान प्रयोग किए जाने वाले सभी उपकरणों को अपने साथ ले जाना ना भूलें। चेक्स ऑल इक्विपमेंट, यानी कि रॉक क्लाइंबिंग शुरू करने से पहले यह जांच लें कि प्रयोग में लाए जाने वाले सभी उपकरण ठीक से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। अब बात कर लेते हैं दूसरे Adventure sports की, जिसका नाम है trekking. It is also known as combination of hiking and walking activity, यानी कि हाइकिंग और वॉकिंग एक्टिविटी का कॉम्बिनेशन है। Treeking आनंद एवं खेल के उद्देश्य से पहाड़ों अथवा दुर्गम स्थानों में की जाने वाली एक लंबी पैदल यात्रा होती है। यह क्रियाकलाप मुख्यतः समूह में यानी कि ग्रुप में किया जाता है। इस प्रकार के क्रियाकलाप में अत्यधिक साहस, आत्मविश्वास तथा शारीरिक संरचना की आवश्यकता होती है। इस क्रियाकलाप की अवधि एक दिन से लेकर कई दिनों तक भी हो सकती है। इस क्रियाकलाप में जो मटेरियल रिक्वायर्ड है वो है फर्स्ट एड किट, कपड़े, sleeping bag, water bottle, torch light, trekking stick, miscellaneous item, small knife यानी छोटा चाकू, sunglasses, soap, food items, tent वगैरह वगैरह। अगर हम बात करें टाइप्स ऑफ trekking की, तो सबसे पहले आती है इजी Treeking, जिसको कि हम हिंदी में आसान Treeking भी कहते हैं। इस प्रकार की Treeking विशेषकर ऐसे अकेले व्यक्ति द्वारा की जाती है जिसे Treeking का कोई अनुभव नहीं होता। इस प्रकार की Treeking में कठिनाई, कठिन चढ़ाई नहीं होती, अर्थात ऊंचे स्थानों पर चढ़ाई नहीं की, नहीं की जाती। दूसरी होती है मॉडरेट Treeking, जिसको कि हम हिंदी में मध्यम Treeking भी कहते हैं। इस प्रकार की Treeking आसान ट्रैकों की अपेक्षा थोड़े कठिन एवं चुनौतीपूर्ण ट्रैकों पर की जाती है। यह Treeking थोड़ी सी अधिक ऊंचाई वाले स्थान पर की जाती है, जिसमें अधिक शारीरिक शक्ति की आवश्यकता पड़ती हो। तीसरी है स्टर्नियस Treeking, जिसको कि हम हिंदी में विकट Treeking भी कहते हैं। इस प्रकार की Treeking अनुभवी पर्वतारोही द्वारा 500 मीटर से अधिक की ऊंचाई पर की जाती है। इस प्रकार की Treeking में अत्यधिक शारीरिक एवं मानसिक शक्ति का आवश्यकता होती है। और लास्ट है डिफ़िकल्ट Treeking, यानी कि कठिन Treeking. इस प्रकार की Treeking साहसी एवं अनुभवी पर्वतारोही, यानी कि जो पहाड़ पर चढ़ते हैं, द्वारा अधिक ऊंचाई वाली खड़ी चढ़ाइयों पर की जाती है, क्योंकि इस प्रकार के Treeking में एक माह से भी अधिक समय लगता है। इसलिए ट्रैकर को अत्यधिक शारीरिक एवं मानसिक शक्ति तथा दृढ़ता की आवश्यकता होती है। आइए अब देख लेते हैं सेफ्टी मेजर्स ऑफ Treeking. सबसे पहले अवॉइड Treeking ड्यूरिंग रेन। बारिश के मौसम में Treeking से बचे, ऐसे समय फिसलने का खतरा अधिक रहता है। दूसरा, always use equipment during trekking. Trekking के दौरान काम आने वाली सभी वस्तुओं को Treeking से पहले साथ ले जाना ना भूलें। थर्ड है know about climate of destination. Trekking पर जाने से पहले गंतव्य स्थान तथा वहाँ के मौसम की पूरी जानकारी ले ले। फोर्थ है शूज़ सिलेक्शन। Treeking के दौरान पहने जाने वाले जूते फिसलने वाले ना हो। फिफ्थ है don't eat leaf and fruits. Trekking के दौरान जिन पौधों की जानकारी ना हो उनके पत्ते अथवा फल खाने से बचें, यह जहरीले हो सकते हैं। लास्ट है diabetic and asthma patient don't go. जिन व्यक्तियों को मधुमेह, दमा या अन्य स्वास्थ्य संबंधी बीमारी हो उन्हें Treeking नहीं करनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं अगले Adventure sports की, जो कि है river rafting. आप में से कई लोगों ने इसको पहले भी किया होगा। river rafting एक ऐसा रोमांचक एवं साहसिक खेल है जिसमें तेजी से बहते हुए पानी के ऊपर उछलते तथा चक्कर काटते हुए राफ्ट चलानी होती है। यह क्रियाकलाप तेज गति से बहते जल प्रवाह में नौका चलाने का एक रोमांचककारी अनुभव प्रदान करता है। Rafting के लिए अत्यधिक शक्ति एवं संयम की आवश्यकता पड़ती है। Rafting को रैपिड की उग्रता के आधार पर कई श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। और आपको मैं एक बात बता दूँ, पूरे वर्ल्ड में सबसे अच्छी जो Rafting होती है वो अपनी इंडिया में ही होती है। इंडिया में होती है ऋषिकेश में। ऋषिकेश में पूरे वर्ल्ड की सबसे अच्छी Rafting होती है और जो जिस नदी पर ये Rafting की जाती है उस नदी का नाम है गंगा नदी। अगर हम बात करें टाइप्स ऑफ river rafting की तो इनको ग्रेड में बांटा गया है, ग्रेड वन, टू, थ्री, फोर एवं फाइव। ग्रेड वन में grade one rapid. Grade one rapid में क्या होता है कि इस श्रेणी में बहते जल की आसान लहरों पर Rafting की जाती है, जिसमें अधिक स्किल्स की आवश्यकता नहीं पड़ती। बिगिनर्स भी इसको आराम से कर सकते हैं। दूसरी होती है रैपिड टू, यानी कि ग्रेड टू रैपिड टू। इस श्रेणी में बहते जल की थोड़ी अशांत लहरों के साथ कुछ चट्टानें भी हो सकती है। इसमें थोड़े से स्किल्स एवं एक्सपीरियंस की आवश्यकता पड़ती है। थर्ड है ग्रेड थ्री रैपिड। इस श्रेणी में अशांत लहरों के साथ साथ कुछ कठिन मुहाने भी होती है। इस प्रकार की लहरों में Rafting के लिए अनुभव तथा चप्पू चलाने में भी एफिशिएंस होना चाहिए। फोर्थ है ग्रेड फोर रैपिड। इस श्रेणी में लहरें बड़ी और चट्टानों से टकराने के कारण बहुत अशांत होती है। इसमें Rafting के लंबे अनुभव तथा तीव्र कौशलों की आवश्यकता भी होती है। और लास्ट है ग्रेड फाइव रैपिड। इस श्रेणी में बड़ी बड़ी लहरों के साथ बड़ी बड़ी चट्टानें भी होती है। इस श्रेणी की धारा प्रवाह में Rafting के लिए सूक्ष्म कौशलों के लिए नहीं, छोटी स्किल्स के अतिरिक्त अत्यधिक शारीरिक क्षमता तथा मानसिक दृढ़ता की आवश्यकता होती है। ऐसे स्तर की Rafting के लिए दौरान चोट लगने अथवा मृत्यु होने की संभावना सबसे अधिक होती है। तो आप जब भी कभी Rafting करने जाए तो इन बातों का हमेशा ध्यान रखना और हमेशा सेफ्टी इक्विपमेंट भी अपने साथ रखना, जैसे हेलमेट, और हमेशा जो राफ्टर आपको सिखा रहा है उसकी बातों का पालन करना आपको। अब देख लेते हैं इसके कुछ safety measures. Always try to do rafting with team because being alone it can be danger. Rafting सदैव ग्रुप में ही करनी चाहिए, अकेले नहीं करनी चाहिए। Always learn well all the skills of protecting yourself. हमेशा वो चीज़ें सीखनी चाहिए जो आपको हमेशा प्रोटेक्ट करे। Always wear helmet and life saving jacket. River rafting करते समय जीवन रक्षक जैकेट तथा हेलमेट अवश्य पहने। Never do rafting in darkness. रात में कभी भी Rafting नहीं करनी चाहिए, क्योंकि Rafting हमेशा ऐसे समय शुरू करें कि आप अपने गंतव्य स्थान तक अंधेरा होने से पहले पहुँच जाएं। Rafter should have knowledge of the river and route. Rafter को हमेशा ये नॉलेज होनी चाहिए कि कौन सी नदी है और कौन सा उनका रूट है। अब देख लेते हैं अपना अगला Adventure sports कौन सा है। इसका नाम है माउंटेनियरिंग, जिसको कि हम हिंदी में पर्वतारोहण भी कहते हैं। पर्वतारोहण एक ऐसा साहसिक विश्वविख्यात क्रियाकलाप है जिसमें पर्वतों अथवा पर्वतीय भूभाग जैसे बर्फ तथा चट्टानों पर चढ़कर चलकर शिखर तक की यात्रा की जाती है। पर्वतारोहण में कैंपिंग, ट्रैकिंग तथा रॉक क्लाइंबिंग जैसे क्रियाकलाप भी सम्मिलित होते हैं। इस क्रियाकलाप में भाग लेने वाली प्रतिभागी को अनुभव के साथ साथ अत्यधिक सहन शक्ति, ताकत तथा धैर्य की आवश्यकता होती है। यह एक बहुत ही जोखिम भरा क्रियाकलाप है, परंतु जब प्रतिभागी चढ़ाई के दौरान विभिन्न प्राकृतिक चुनौतियों का सफलतापूर्वक सामना करते हुए चोटी पर पहुंचता है तो वहाँ के अद्भुत नज़ारा देखकर बहुत शांति एवं सुकून का अनुभव होता है।
अब देख लेते हैं इसके कुछ safety measures. Always wear the insulated clothing to to protect the body from severe cold climate. हमेशा वो कपड़े पहन कर रखने चाहिए जो आपको सेव रख सके, आपको प्रोटेक्ट कर सके। Always use sunglasses and sunscreen. हमेशा सनग्लासेस और सनस्क्रीन को लगा कर रखना चाहिए ताकि आपकी स्किन जलने से बच सके। ये हाई एल्टीट्यूड पर कॉमन होती है। Always carry the route map and enable the GPS. हमेशा अपने बैग में एक रूट मैप रखना चाहिए और जीपीएस को हमेशा एनेबल रखना चाहिए। ऑलवेज वियर क्लाइंबिंग शूज़। हमेशा क्लाइंबिंग वाले शूज़ का ही इस्तेमाल करना चाहिए ताकि वहाँ आपकी ग्रिपिंग अच्छी बनी रहे।
अब देख लेते हैं अपना अगला Adventure sports कौन सा है। इसका नाम है Surfing. Surfing जो है पानी की तेज़ लहरों की सतह पर लहरों की सवारी करने को Surfing कहते हैं। आज surfing Brazil, America, Australia, France, Indonesia, Japan, Portugal, South Africa जैसे देश में बड़ा लोकप्रिय खेल है। Surfing के दौरान सर्फर एक Surfing बोर्ड पर बैठकर खड़ा होकर अथवा घुटनों के बल बैठकर Surfing करता है। आजकल Surfing के लिए हल्के वजन वाले फाइबर ग्लास युक्त प्लास्टिक बोर्डों का प्रयोग किया जाता है। बोर्ड पर नियंत्रण बनाए रखने के लिए अनुभवी सर्फर बोर्ड के सामने खड़े होते हैं, जबकि कम अनुभवी सर्फर बोर्ड के बिल्कुल बीच में खड़े होते हैं। कई सर्फर पानी में ऊँची लहरों के आने का इंतजार करते हैं तथा लहर आने पर वे अपने पैरों को फैलाकर किनारे की दिशा में ले जाने का प्रयास करते हैं। आप देख लेते हैं इसके सेफ्टी मेजर्स कौन कौन से हैं। Always surf at place patrol by surf life guards. Surfing के लिए उस स्थान पर जाएँ जहां लाइफ गार्ड मौजूद हों। Surf between the red and yellow flags. Surfing के दौरान लाल तथा पीले झंडे के बीच में ही रहे क्योंकि यही सबसे सुरक्षित स्थान माना जाता है। ऑलवेज सर्फ अंडर सुपरविजन और विद ए फ्रेंड। हमेशा Surfing करते समय किसी का सुपरविजन हो या साथ में कोई फ्रेंड हो। Read and obey the sign. Surfing संबंधित सभी नियमों का सख्ती से पालन करें। Don't surf directly after a meal. खाना खाने के तुरंत बाद या नशे की हालत में Surfing ना करें। यह थे कुछ सेफ्टी मेजर्स। अब लास्ट में बात कर लेते हैं अपने लास्ट Adventure sports की, जिसका नाम है Paragliding. Paragliding पैराग्लाइडर की सहायता से हवा में उड़ाने वाला एक मनोरंजक तथा प्रतिस्पर्धात्मक खेल है। हवा में उड़ने वाले Paragliding के इस खेल में हल्के वजन वाले तथा बिना किसी प्राथमिक संरचना वाले ग्लाइडर एयरक्राफ्ट से खेला जाता है। एक पक्षी के समान आसमान में इधर उधर उड़ने जैसी भावना देने के कारण यह खेल बहुत तेज़ी से प्रचलित होता जा रहा है। हवा में उड़ने का यह एक सुरक्षित तथा मज़ेदार तरीका है। खेल के दौरान ग्लाइडर हवा में हवाई कनोपी एयरफॉइल कैनोपी की सहायता से उड़ान भरता है तथा नीचे उतरने के लिए इसमें केवल हवा, गुरुत्वाकर्षण बल तथा उड़ाने वाले की अपनी मांसपेशी बल का ही प्रयोग होता है। Paragliding के दौरान हेलमेट, हॉर्न तथा विंग की आवश्यकता होती है। ये सारा सामान वजन में हल्का होता है, जिसके कारण इसे कहीं भी आसानी से ले जाया जा सकता है। अधिकतर देशों में पैराग्लाइडर्स को अट्ठारह हज़ार फीट से ज़्यादा ऊंचाई पर जाने की अनुमति नहीं होती। और मैं आपको एक बात बता दूं कि पूरे विश्व में जो सबसे अच्छी Paragliding होती है वो अपने हिमाचल प्रदेश, भारत में होती है। हिमाचल प्रदेश में एक जगह है बीर बिलिंग। बीर बिलिंग में सबसे अच्छी Paragliding की जाती है और होती भी है। यहाँ Paragliding के कंपटीशन होते हैं जिसमें इंटरनेशनल लेवल के पैराग्लाइडर्स पैराग्लाइडर्स भाग लेते हैं। अब लास्ट में देख लेते हैं इसके कुछ safety measures. First learn to fly from a fully qualified paragliding instructor, यानी कि किसी अनुभवी तथा अभ्यस्त प्रशिक्षक से ही सीखे। Plan your fly beforehand, fly करने से पहले अपने आप को प्लान कर ले। Always check the weather condition, don't fly in the sky when the weather is is not terrible worth. संभावित मौसम मौसम को ध्यान में रखते हुए ही उड़ान भरे।
The gliding wings should be made of good fabric. जो भी पैराशूट की, जो भी ग्लाइडर की विंग परे होती है वो गुड फैब्रिक की बनी होनी चाहिए। इसके अलावा भी कुछ और सेफ्टी मेजर्स हैं, जैसे किसी पंजीकृत संस्था की देखरेख में ही Paragliding करें। Paragliding के दौरान नेविगेशन उपकरण हमेशा साथ रखें। अपने अनुभव से ज़्यादा ऊंचाई पर ना उड़ान भरें। उड़ान के दौरान अनावश्यक जोखिम उठाने से बच सकें। यह थे कुछ सेफ्टी मेजर्स Paragliding के।
लास्ट में देख लेते हैं इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। सबसे पहले है what is leadership and explain in detail qualities of a leadership. नेतृत्व को बताना और नेतृत्व की विशेषताओं को बताना आपको। दूसरा क्वेश्चन है define physical activity and types of physical activity, explain in detail. शारीरिक गतिविधि को बताना है और उसके कौन कौन से प्रकार है उसको भी आपको बताना है। तीसरा क्वेश्चन है definition of adventure sports and objectives of adventure sports, explain in detail. आपको बताना है साहसिक खेल क्या होते हैं और उनके उद्देश्य क्या होते हैं। चौथा क्वेश्चन है write any three adventure sports and their safety measures. किसी भी तीन Adventure sports के बारे में बताना है और उनके सेफ्टी मेजर्स को भी बताना है। और लास्ट क्वेश्चन है define trekking and its type. Trekking को एक्सप्लेन करना, डिफाइन करना, फिर उसके टाइप्स भी बताने हैं। यह था आपका चैप्टर जो कि समाप्त हो गया है। अगर फिर भी आपको कुछ समझ ना आया हो तो आप वीडियो को दोबारा देख सकते हैं या कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। हम आपको जल्द से जल्द आंसर करने का प्रयास करेंगे। मिलते हैं अब नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।